Hello guys, welcome you all. Question number six को सॉल्व करते हैं चैप्टर नंबर थर्टी नाइन की एक्सरसाइज का। The dielectric strength of air is three into ten का पावर सिक्स वोल्ट पर मीटर। देखो एयर जो होती है उसकी डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ क्या होती है, क्वेश्चन में गिवन है, कितनी है, थ्री इंटू टेन का पावर सिक्स वोल्ट पर मीटर। इसका मतलब समझ लो डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होती क्या है। डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ किसी भी इंसुलेटर की वो होती है कि मैक्सिमम कितना इलेक्ट्रिक फील्ड उस, आ, उस, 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 उस क्या बोलना, उस मटेरियल में, जैसे एयर यहाँ पर इस केस में मटेरियल है, मैक्सिमम कितना इलेक्ट्रिक फील्ड वो सह सकता है, उसके बाद वो ब्रेक डाउन हो जाएगा। Break down in the sense उसके जो डाइपोल्स होते हैं वो टूट जाते हैं, जो एयर के अंदर जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, जो डाइपोल्स होते हैं वो टूट जाते हैं। तो जब बिजली कड़कती है तो एग्जैक्टली ऐसा ही होता है। देखो भाई ये तीन इंटू टेन का पावर सिक्स कोई छोटी मोटी क्वांटिटी नहीं है, थर्टी लैक्स वोल्ट पर मीटर, इतनी ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर जब बादलों के बीच में पैदा होती है तब जाके एयर का ब्रेकडाउन होता है और बिजली कड़कती है या बिजली गिरती है, ठीक है ना। बिजली तभी गिरती है जब इलेक्ट्रिक जो एयर, क्या होता है देखो, एयर मतलब आसमान में यहाँ जहाँ पर बादल होते हैं और जो ज़मीन होती है उसके बीच में जो एयर होती है वो इंसुलेटर का काम करती है, ठीक है। लेकिन अगर इलेक्ट्रिक फील्ड बहुत ज़्यादा में दे दिया तो एयर जो इंसुलेटर थी उसका ब्रेकडाउन हो जाएगा और उसके जो डाइपोल्स थे वो टूट जाएंगे और चार्ज पार्टिकल्स आ जाएंगे, तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो जाएगी ऊपर से लेकर नीचे तक, ठीक है ना। इसी को ब्रेकडाउन बोलते हैं। इस इलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन का या डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन का मैं एक आपको रियल लाइफ एग्जांपल दिया हूँ, ठीक है। अब कैपेसिटर के केस में क्या होता है, बीच में मान लेते हैं एयर है यहाँ पर, तो ये मान लेते हैं प्लस चार्ज है, ये माइनस चार्ज है, तो अपने को पता है इलेक्ट्रिक फील्ड होती है इस तरीके से, ठीक है। अगर थोड़ी मोड़ी इलेक्ट्रिक फील्ड है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड होगी तो ये जो पार्टिकल्स हैं एयर के पार्टिकल्स, वो क्या होते हैं, टूट जाते हैं। क्यों टूट जाते हैं? क्योंकि डाइपोल्स होते हैं उसके अंदर, ठीक है ना, डाइपोल्स होते हैं। जैसे एच टू ओ की मॉलिक्यूल की बात करो, इसका एक डाइपोल मोमेंट हो, कोई भी मॉलिक्यूल ले लो जिसमें एक साइड थोड़ा पॉजिटिव चार्ज है, चार्ज है और एक साइड थोड़ा सा नेगेटिव चार्ज है, ये एक डाइपोल है, ठीक है। अब क्या होएगा, पॉजिटिव चार्ज को इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरीके से धक्का मारेगी और नेगेटिव चार्ज को इस तरीके से धक्का मारेगी। अब सोचो इलेक्ट्रिक फील्ड अगर बहुत ज़्यादा होगी तो इसके बीच में जो बॉन्ड है वो टूट जाएगा, इसी को ब्रेकडाउन बोलते हैं, ठीक है ना। तो इस ब्रेकडाउन के लिए अपने को हाई इलेक्ट्रिक फील्ड चाहिए होती है और एयर के केस में वो फील्ड इतनी है, ठीक। थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। अब क्वेश्चन पे आते हैं, है ना। ये नहीं कि खटाखट क्वेश्चन सॉल्व किए, आंसर निकाल लिए और बात खत्म, कहानी खत्म, ऐसा बिल्कुल ना करो भाई, है ना। अभी अपन एग्जाम में तो है नहीं, अपन आराम से डिस्कस करेंगे, जो जो क्वेश्चन में है सब कुछ को पढ़ेंगे, एनालाइज करेंगे क्वेश्चन में क्या गिवन है, ठीक है।
पढ़ेंगे, लर्न करेंगे, लर्न इन द सेंस सीखेंगे, है ना भाई। खाली क्वेश्चन सॉल्व करना हमारा टारगेट नहीं है, ठीक। अब देखो, एक कैपेसिटर प्लेट दी हुई है जिसका एरिया अपने को 20 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया हुआ है और सेपरेशन 0.1 दिया हुआ है, 0.1 एम एम। तो मैं एक कैपेसिटर बनाया जिसका सेपरेशन है डी। एक बात समझ लो भाई, कैपेसिटर के अक्रॉस अगर कोई वोल्टेज प्रोवाइड करते हो जिसकी वैल्यू V है, ठीक है, तो उसके अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा होती है वो कितनी होती है, E is equal to V by D, पता है अपने को, है ना भाई। तो अब इस कैपेसिटर, ये इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी क्वेश्चन में गिवन है, थ्री इंटू टेन का पावर सिक्स, यानी कि इससे ऊपर की इलेक्ट्रिक फील्ड अगर दे दोगे तो कैपेसिटर के अंदर जो हवा है वो उसका ब्रेकडाउन हो जाएगा। तो अपन ई को क्या ले लें, three into ten to the power six is equal to V upon D. D question में कितना है, पॉइंट वन एम एम, तो इस डी को हटा के मैं लिख लिया point one into ten to the power minus three, M M में दिया है तो मीटर में कन्वर्ट कर लिया, है ना। इससे v की वैल्यू क्या आ जाएगी, थ्री इंटू टेन का power six into point one into ten का पावर थ्री कितना हो गया, टेन का पावर माइनस फोर, तो सिक्स माइनस फोर हो गया ये, है ना, तो थ्री हंड्रेड आ जाएगा ये, ठीक है, थ्री हंड्रेड आ गया। तो v की वैल्यू क्या हो गई, थ्री हंड्रेड आ गई, ठीक है। अब सुनो भाई, यानी कि इस कैपेसिटर पे मैक्सिमम वोल्टेज अपन 300 वोल्ट का प्रोवाइड कर सकते हैं। अगर उससे ज़्यादा हुआ तो इलेक्ट्रिक फील्ड इससे ज़्यादा हो जाएगी और डाइइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन हो जाएगा। समझ में आ रही है, ब्रेकडाउन हो जाएगा। तो अब देखो यार, ये इन्फॉर्मेशन जो दी है ना 20 सेंटीमीटर स्क्वायर का एरिया, ये फालतू में दी हुई है कंफ्यूज करने के लिए, ताकि बच्चे कैपेसिटेंस निकालने में टाइम अपना वेस्ट करें, उसका कोई काम ही नहीं है यहाँ पर, ठीक है ना। अब देखो आखिरी में क्या करना है अपने को, अपने को वी मैक्स पता चल गया जो कि सेफ है 300 वोल्ट। तो वी मैक्स अगर सेफ है तो आर एम एस कितना प्रोवाइड किया जाए, आर एम एस क्या हो जाएगा, V R M S is equal to three hundred by root two, क्योंकि क्या पूछा हुआ है, find the maximum R M S voltage of then A C source which can be safely connected to this capacitor. सोचो अगर 300 वोल्ट का आर एम एस वैल्यू provide कर देंगे अपन, तो 300 आर एम एस है तो पीक वोल्टेज तो 300 से ऊपर हो जाएगा ना, तो जैसे ही वो पीक वोल्टेज पे आएगा अपना कैपेसिटर खराब हो जाएगा, है ना, ब्रेकडाउन हो जाएगा। तो अपन आर एम एस 300 का, आर एम एस तीन सौ बाई रूट टू का प्रोवाइड करेंगे तब जाके मैक्सिमम 300 आएगा, है ना, और अपन सेफ साइड में रहेंगे, यानी कि कैपेसिटर अपना सेफ साइड में रहेगा। अब 300 बाई रूट टू को कैलकुलेट कर लेना है यार, ये 212 के आसपास आता है, जिसको HC Verma ने अप्रॉक्सीमेटली 210 लिख दिया है, ठीक है। तो 210, 212 इज दी एक्यूरेट आंसर और अप्रॉक्सीमेट आंसर क्या हो जाएगा, 210 वोल्ट, ठीक है।
बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये। अगर नहीं समझ में आया हो तो मेरे को बता देना कमेंट सेक्शन में, मैं फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा। और अगर कोई स्पेसिफिक डाउट हो तो मैं क्लियर कर दूंगा, है ना। बाय।